मुख्यमंतरी शिवराज सिंग चोहान जब कहते हैं कि प्रदेश में क्रियानवित की जा रही लाडली बहना योजना केवल योजना नहीं बलकि समाजिक क्रांदी है यह महिलाओं को उनके अधिकार देने की योजना है तो वाके धरातल पर ऐसा होता दिख रहा है इस योजना का लाब हर धर्म हर तबके के लोगों को मिल रहा है इन महिलाओं के लिए लाडली बहना योजना के तहट मिलने वाली राशी जिन्दगी में एक बड़े बदलाओ की वज़े बन रही है मुस्लिम महिलाएं भी इस योजना के लाब हरती हैं और वह इसके लिए मुख्यमंत्री शिवरास चिंग चोहान का आभार मान रही है करते हैं nochas करेंगे उसका हम लोको बहुत लाव है हमारी घर में काम आ रहे हैं आहे हुझ souven करती है मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान की लाडली बहना योजना का लाब उन महिलाओं को मिल लहा है जो आर्थिक रूप से कम जोड़ थी लाटली पहना योजना से अब महिलाएं सशक्त हो रही है और उनकी आर्थिक स्थिती भी बदल रही है जो पैसा महिलाओं के खाते में जा रहा है वह पैसा अपने परिवार और बच्चों के पढ़ाई लिखाई में खर्च कर रही है अच्छी योजना है इससे हम लोगों को बहुत लाव हो रहा है और हम लोगों को एक हजार रोपए उन्हों ने पहले दिया इससे हम लोगों का जो आर्थिक स्थिती में है उसमें सुधार आया है और हम लोगों का बजट भी जो है उसमें बढ़ उतरी हुई है थो हमें चि-उम्धनी का और खुस्काबध अच्छी लग और अच्छी लग आपने अंदर ये पैसे हम अपने बच्च Pikachu ये हना पीना जो भी वो मुझे फर्माईस करते हैं बच्चे कि长ष के आज मुझे ये चाहिए वो चाहिए तो मैं उसके लिए दिला सकते ह। जरूरतों को पूरा करते हूं। शिवराज सरकार लाडली बहना योजना के तहत महिलाओं को आवास और 450 रुपए में गैस स्लिंडर की सौगात भी दे रही है साथ ही मुख्यमंद्री ने हाली में एलान किया है कि लाडली बहना योजना में बहनों को मिल रहे राशी को धीरे धीरे बढ़ा कर 3000 रुपए किया आवाजाईगा